बिग बॉस तेरह रश्मी ने छुपाई थी चाय पत्ती घर में आते ही हिमेश रेश्मी याने खोली पॉल बिग बॉस तेरह में हर वीकेन का वार एपिसोड काफी दमाकेदार होता है शो में हर हफ़ते से लेब सेंट्री करते हैं और सलमान खान और कंटे स्टेंट्स के साथ मिलकर खूब मस्ती करते हैं इस हफ़ते मशूर सिंगर और म्यूजिक डारेक्टर हिमेश रेश्मी या शो में एंट्री करेंगे हिमेश रेश मिया ने खोली रश्मी के चाय पत्ती छपाने की पॉल इस बार वीकेन का वार के दिन की शुरुआत बिग बॉस ते रह के घर में ना सिर्फ हिमेश रेश मिया के सुपर हिट सौंध आशिकी में तेरी से होगी बलकि हिमेश खुद शो में इंट्री करेंगे हिमेश को सुबह सुबह घर में देखकर सभी कंटे स्टेंड्स काफी शौक हो जाते हैं ये सुनकर माहिरा शर्मा हैरान होते हुए पूछती हैं कि चायर पत्ती चिपाई गई है तो सिधार्त रश्मी को चोर चोर कहकर बुलाते हैं बता दें कि इस हफ्ते माहिरा शर्मा संग खाने की जूटी पर हुई लड़ाई के बाद रश्मे ने चाय पत्ती चिपाई थी, जिसकी हिमेशन घर में आकर पॉल खोल दी है। प्रमोट देकर लगता है कि घर में अब एक बार फिर चाय पत्ती को लेकर बड़ा मुद्दा बन सकता है। वहीं शो की बात करें तो इस हफ्ते शे भाली जरी वाला के घर से निकलने की खबरें सामने आ रही हैं।